भारत के का जो है फ़िज़िकल ज्योग्राफी मतलब भौतिक भूगोल, भारत का भौतिक भूगोल उसके बारे में हमने अभी तक अध्ययन किया था, जिसमें हमने ये जाना था कि भारत का अन्य देशों के संदर्भ में या दक्षिणी एशिया में उसका, उसकी लोकेशन क्या है, अवस्थिति क्या क्या कहाँ है, उसके रिलीफ फीचर यानी भूआकृतिक जो विभाजन है वो हमने किया था। उसकी ड्रेनेज का अध्ययन किया यानी नदियों का स्वरूप पढ़ा, उसकी जलवायु के बारे में अध्ययन किया। हमने ये जाना कि वहाँ पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है। हमने ये भी जाना कि प्राकृतिक वनस्पति और वन संसाधन किस प्रकार के हैं। तो ये हमारा जो बेसिकली जो भारत का जो लैंड है उसका एक उस पर आधारित हमने अध्यायों का विस्तार से पूर्वक जो है अध्ययन किया। अब जो है हम भारत की अर्थव्यवस्था के संदर्भ में हम अध्ययन करेंगे, जिसमें पहला टॉपिक जो अपन लेते हैं वो है mineral resources of India. Mineral resources जो है हमारी आर्थिक आधार को बताता है, जिसमें खनिज संसाधन, ऊर्जा के संसाधन, एक्वेटिक रिसोर्सेज, वन संसाधन, इरिगेशन, एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज़ इत्यादि, ये सभी चीज़ें इसके अंदर अंतर्गत आती है। लेकिन आज जो हम स्पेसिफिकली देखेंगे कि खनिज किस प्रकार के हैं, कहाँ कहाँ पर मिलते हैं और खनिज पहले होते क्या हैं। तो आज के इस क्लास के अंदर पर्टिकुलरली हम ये देखेंगे कि खनिज हम किसे कहते हैं और खनिजों का वर्गीकरण हम कैसे करते हैं। तो सर्वप्रथम हम ये देखेंगे कि खनिज संसाधन ऐसे प्राकृतिक रूप से मिलने वाले संसाधन हैं जो तत्वों के कॉम्बिनेशन से बनते हैं और ये जो है हमारी धरातल के अंदर पाए जाते हैं। मतलब पृथ्वी की जो भूमि है उसको, उसका खनन कर कर हम खनिज संसाधन प्राप्त करते हैं। अब रिसोर्सेज क्यों कहते हैं हमें इसे, संसाधन क्यों कहते हैं? संसाधन हम इसलिए कहते हैं कि कोई भी वस्तु संसाधन तब बनती है जब मानव के लिए वो उपयोगी सिद्ध होगी। जैसे रेत, साधारण रेत हो सकता है किसी मनुष्य के लिए उपयोगी नहीं हो, लेकिन जब हम इसको मृदा के रूप में पढ़ते हैं तो वो कृषि के लिए उपयोगी साबित होती है, इसलिए मृदा भी एक संसाधन है। इसी तरह से हवा, जो एयर का, जो एटमॉस्फेयर के अंदर जो गैसेज हैं, वो साधारण रूप से उपयोगी नहीं है, लेकिन जब वो चलती है, जब उसका मूवमेंट होता है, मूवमेंट होता है तो वो विंड कहलाती है। वायुमंडलीय गैसें जब चलायमान होती है तो उसे हम हवा का, हवा के नाम से जानते हैं और चलती हुई हवा हमारे लिए एक संसाधन है। कैसे? अब हम जानते हैं पवन चक्की होती है, पवन चक्की जो है उसका पंखा जब घूमेगा तो उससे हम बिजली बनाना, किसी मशीन को चलाना इत्यादि हम उसके रूप में हम उसका उपयोग कर सकते हैं। तो बहती हुई हवा जो है वह हमारे लिए एक संसाधन है। इसी तरह से बहता हुआ जल भी हमारे लिए संसाधन है, रुका हुआ जल भी हमारे लिए संसाधन है, पीने के पानी काम हमें लेते हैं। तो संसाधन तब बनता है जब वो मानव के लिए उपयोगी होता है। तीसरी बात, संसाधन जो मिनरल्स हैं, संसाधन में के अंदर जो पर्टिकुलरली मिनरल्स हैं, मतलब खनिज संसाधन जो हैं, वह प्योर फॉर्म में नहीं मिलते। खनन जब हम करेंगे तो उसके साथ में अन्य सामग्री साथ में उससे जुड़ी हुई होती है, जो प्योरेस्ट फॉर्म में नहीं होता है, जिसको हम ओर्स बोलते हैं या अयस्क, अयस्क कहते हैं। मतलब जैसे मान लो लोहा है, तो लोहा अगर हम खनन करना चाहेंगे तो उसके साथ में अन्य प्रकार की रेत या अन्य प्रकार की चट्टानें भी उसके साथ में आएगी, और जो हमारे लिए एक तरीके से इम्प्योरिटी है। तो हम प्योर फॉर्म ऑफ जो लोहा है, उसका लोहा, लोहा जो कण है, अगर हम प्योर फॉर्म में उसको निकालना चाहेंगे तो हमें उसके साथ अयस्क में जो इम्प्योरिटीज़ जो साथ में आई है उसे हमें पहले उसे विलग करना पड़ेगा, अलग करना पड़ेगा, तब हम जाके उसको लोहे को जो है उपयोग में ले सकते हैं। तो इस प्रकार की जो मिनरल्स होते हैं वो मिनरल्स और या अयस्क के फॉर्म में मिलते हैं, जो हमें पृथ्वी से प्राप्त होते हैं। इनका अगर हम वर्गीकरण देखें, खनिजों का अगर हम वर्गीकरण देखें तो वह मुख्य रूप से दो प्रकार में विभाजित किए जाते हैं। पहला जो वर्गीकरण है उसको हम कहते हैं मेटेलिक मिनरल्स, यानी धात्विक खनिज। धात्विक खनिज वह खनिज है जिससे हम धातु प्राप्त करते हैं। जैसे लोहा एक धातु है, कॉपर एक धातु है, मैंगनीज एक धातु है, निकल एक धातु है। तो इसे हम सारे सम्मिलित रूप से हम इनको मेटेलिक मिनरल्स या धात्विक खनिज के रूप में जानते हैं। अब धात्विक खनिज को भी हम फर्दर वर्गीकरण कर सकते हैं।
जैसे एक तो हो गया फेरस मिनरल्स और दूसरा हो गया non ferrous minerals. Ferrous minerals वो हैं जो लोह से संबंधित हैं। लोह से संबंधित फेरस मिनरल्स कौन कौन से हैं? लोह अयस्क, manganese, chromite, pyrite, tungsten, nickel, cobalt और अन्य। तो ये मुख्य रूप से लोह अयस्क के श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। और अलोह अयस्क जो है, वो अलोह खनिज जो है, वह जैसे सोना, चांदी, तांबा, अपना एल्यूमिनियम, लेड, टिन, मैग्नीशियम, ये जो है सारे के सारे अलोह धातु कहलाए जाते हैं। तो इसे हम अलोह खनिज के रूप में इसका वर्गीकरण करते हैं। तो खनिज जो धात्विक खनिज है उसका हम लोह और अलोह ये दो तरीके से हम इसका वर्गीकरण करते हैं। अब धात्विक खनिज के अलावा दूसरा, दूसरे कौन से खनिज होंगे? जो नॉन मेटेलिक मिनरल्स होंगे। नॉन मेटेलिक, नॉन मेटेलिक मतलब अधात्विक, जिसमें धातु नहीं पाई जाती है। इसमें प्रमुख रूप से जो खनिज है वो चूना पत्थर हो गया, अपना माइका हो गया, लेड यानी शीशा हो गया, जिप्सम जो सीमेंट इंडस्ट्रीज में काम आता है वो हो गया, नमक हो गया, हीरे और जो कुछ एनर्जी रिसोर्सेज हैं जैसे कोयला, पेट्रोल इत्यादि, ये सब भी अधात्विक खनिज के रूप में ही आते हैं। लेकिन इनको अधात्विक खनिज के अंदर हम जो है इसका फर्दर वर्गीकरण कर सकते हैं कि इसमें हम किस उपयोग में ले रहे हैं। जैसे मैंने अभी बताया कोयला एक एनर्जी के काम, एनर्जी प्रोड्यूस करने का काम आता है, ऊर्जा प्राप्त करने का काम आता है, ऊर्जा का उत्पादन करने का काम आता है। तो इसे हम एनर्जी जो है ऊर्जा संसाधन के रूप में, ऊर्जा खनिज के रूप में हम इसका फर्दर वर्गीकरण कर सकते हैं। तो वर्गीकरण करने के कई आधार हो सकते हैं, लेकिन प्रमुख जो आधार है वह यही है कि धात्विक है या अधात्विक है। अब भारत के संदर्भ में हम इसे इसी रूप में पढ़ेंगे। तो भारत में खनिज जो है उसकी इम्पोर्टेंस क्या है? देखो, भारत में कुछ खनिज तो बहुतायत में मिलते हैं, लेकिन कुछ खनिज जो हैं वो कम है। तो हमें सेल्फ सफिशिएंट होने के लिए, भारत को आत्मनिर्भर बनने के लिए खनिज संपदा एक महती भूमिका निभाती है, जिससे हमारी अर्थव्यवस्था मजबूत होती है। और इसका दोहन इस रूप में किया जाए कि हम अपनी पीढ़ी के लिए तो इसका दोहन हो ही, लेकिन साथ के साथ हम ऐसा नहीं है कि इसका दोहन इस प्रकार से कर लें कि भविष्य की पीढ़ी में ये खनिज उपलब्ध ही ना हो। तो हमें जुडिशली जजमेंट करते हुए इसको इन मानविक तौर पर लेते हुए हमें ये समझना चाहिए कि इन खनिजों का अति दोहन न हो और इस प्रकार से दोहन हो कि वेस्टेज मिनिमम निकले और लैंड का डिग्रेडेशन सबसे कम हो। अब खनिज प्राप्त करने के लिए हम खदानें खोदते हैं। खदानें मतलब जिसमें से हम खनिज को प्राप्त करते हैं। धरातल को जब हम भूमि को खोदेंगे तो दो तरीके से खोद पाते हैं उसको हम। एक तो इसको अपन बोलते हैं ओपन कास्ट माइनिंग और एक बोलते हैं closed pit mining. Open cast mining के अंदर धरातल को जो है इस प्रकार से खोदा जाता है कि उसमें मान लो हम अपने परिवहन हेतु जो ट्रक हो गई, इसको अगर हम ले जाते हैं अंदर ट्रैक्टर हो गया तो उसको हम इस प्रकार से खोदते हैं कि वो उसके अंदर तक मशीनें प्रवेश कर सके और वहाँ से खनन होके उसको डायरेक्टली हम निकाल पाएँ। लेकिन जैसे कोयला है, कोयला सीम्स में निकलता है, मतलब बेल्ट में निकलता है, तो हम पूरे के पूरे उस एरिया को नहीं खोदते हैं, उसके अंदर हम खदानें जो इस प्रकार से बनाते हैं कि वो एक सुरंग के रूप में बने, जो बेल्ट है जहाँ से हमें कोयला मिल रहा है उस कोयले को हम निकाल लें और बाकी का हिस्सा जो है हम खोदे बिना ही छोड़ दें। तो इसको हम क्लोज्ड पिट माइनिंग बोलते हैं। तो खदानें भी दो प्रकार की हो गई। और भारत में अबंडेंट रूप से मतलब बहुतायत के रूप में मिलने वाले जो साधन हैं, जो खनिज हैं, वो कोयला, लोहा, माइका, मैंगनीज, टाइटेनियम, एल्यूमिनियम और लाइमस्टोन, ये तो बहुतायत में मिलने वाले हैं। लेकिन कुछ खनिज जो हैं वो कम मिलते हैं, जैसे कॉपर हो गया, तांबा, शीशा हो गया, जिंक हो गया, ये कम मिलते हैं जो हमारी फैक्ट्रीज़ में, इंडस्ट्रीज़ में काम आते हैं। तो जिसके लिए उसको हमें दूसरे देशों से आयात करना पड़ता है। लेकिन हम लोह में, कोयले में इसको हम निर्यात करने में सक्षम है, क्योंकि इसका उत्पादन भारत में काफ़ी हद तक जो है आत्मनिर्भर होने के साथ साथ हम पड़ोसी देशों को भी उसको पहुंचाते हैं। तो ये Mineral Resources का बेसिक इंट्रोडक्शन हो गया। अब हम अगली कक्षा में जो है जो खनिज हैं पर्टिकुलरली हम, जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया लोहे, लोहा अयस्क, कोयला, बॉक्साइट इत्यादि, माइका, तो इसका हम पर्टिकुलरली लेते हुए एक एक टॉपिक लेते हुए हम पढ़ेंगे कि भाई इसका उत्पादन कहाँ पर हो रहा है, कितना हो रहा है, इसके रिजर्व कितने हैं, कौन से राज्य इसका अधिक उत्पादन करते हैं, कौन से इसका राज्य है जो इसमें उत्पादन नहीं है या कम है। तो इसका हम अगली कक्षा में इस पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। कोई प्रश्न है तो अवश्य पूछिए। धन्यवाद।